हेलो इस्टुदेंट्स हेलो इस्टुदेंट्स गुड मॉर्निंग आरशियाई एजुगेशन अब की ओनलाइन प्लासेज में अपका स्वागत है कल अपनने बढ़ा था सेयोजन अभी क्रिया आज बढ़ेंगे धूस्के परकार की विओजन अभी जिसका दुछ्रा नाम है आपक बढ़न अभी क्रिया विओजन अभी क्रिया आपक बढ़न अभी क्रिया बिद्ध़ते हूं देखो यहां पर सब्द है विओजन अब बटन का समाने सार्थ है तूटना अब जैसी परिवासा आएगी जैसा इस अधीक्रिया का नाम है उसी के आदार पर परिवासा निकल करके आ रही है कि वह है रासाइनी का विक्रिया जिसमें एक अभीकारक दो या दो से अधीक उत्पाद के अंदर अब घटित हो जाता है तूट जाता है बड़ जाता है उसे अब घटन अभीक्रिया कहते हैं उसे परिवासा लिखते हैं ऐसी रासाएं में करनी पिरिया अभी पिरिया जिसमें एक एक अभी कारफ दो या दो या दो से आधी कुछ पाद में अब घटित हो जाता है उसे अब घटन अभी किरिया करते हैं अब किसी भी पदार्ट का गटन जो है किसी भी पदार्ट का आप गटन जब होता है तो तीन पार्णों से होता है या तो उस्मा से या बेदुत से या पर प्रिकास से इसी के अधार बार आभगटन अभी के लिए जो है वो तीन पिकार के होती है उस्मी है अभगटन, बेदुत अभगटन, प्रिकास अभगटन यदि किसी पदार्द का आवगटन उसमा के कारण हो रहा है तो उसमी आवगटन यदि विद्दुत के कारण हो रहा है तो विद्दुत आवगटन प्रकास के कारण हो रहा है तो प्रकास ये आवगटन यहां अब गटन जो है उस अभीतिया को समझने के लिए हम एक प्रियोग करते हैं प्रियोग में एक तुस्त जो अर्थन मेली देते हैं इस नली में इस नली में हुआ है प्रोड़ा सा और तो देते हैं अभी मेरास और शाल कि अज़या है अब इस फेरस से सल्फेट लेते हैं अब इस फेरस सल्फेट के विल्यन को धर्म करते हैं, और इसके रंग को ध्यान पूर्वक देखते हैं, तो हम देख पाते हैं कि कवतन मली में उपवास्ते फेरस सल्फेट का रंग बदल जाता है ऐसा क्यों होगा? क्योंकि फेरस सल्फेट में उपवस्ति त्रिस्टलन जाता है गर्ण करने पर वहाद निकल जाता है वहाद निकल जाता है जिससे तेरस सल्पेट जो है इसका रंग बोदर जाता है यहाँ क्रिश्टलन जल जो है वह बहार निकल जाता है बहार क्यों निकला क्योंकि इसको गर्म किया यानि उस्मा दी गई उस्मा के करणा बगटन होगा इसलिए उस्मी आपगटन का प्रकार हो जाएगा अब यहाँ देखो एक समझाय है क्रिश्टलन जल अब अपने को यह में पता होना चीए क्रिश्टलन जल होता क्या है यहाँ क्रिश्टलन जल की परिवाशा किसी भी लवन का लवन के हिकाई सुत्र में उपस्ते ने सिट जल के आणों को क्रिश्टलन जो जो कहते हैं जैसे फेरा सल्पेट जो है इसमें सेवन आइस को दूंदी कहा है क्रिश्टलन जल एक इसी प्रकार प्रकार क्रिश्टलन जल क कहिए क्रिश्टलन जल के अनुन कहलाते हैं आज आपगटन अभी क्रिया में पहला प्रकार उसमें आप बटन पड़ रहे हों उसमें अबगटन यहनकी उसमा के कारण अबगटन हो रहा है जिसमें अपने प्रियोपड़ा फेरस सलफेट का जो विलियन है उसको हम जब गर्म करते हैं तो वह अपना रंग बदल देता है अबगटित हो जाता है इसलिए इसको उसमें अबगटन अभिक्रिया कहते हैं अबगटन अभिक्रिया में एक अभिकारग जो है वो दो या दो से अधिक प्रोडेक्ट में उत्पाद में अभगटित होता है विभगत होता है इसलिए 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 अभगटन अभिक्रिया कहते हैं इस किसमें होता है कैसे होता है इसके लिए अपने समीकरण सेमेकंड के रूप में ईसे लिखे हैं इस paganусов स्वाइब है इसमें है वो सवस्ता में है जब इसको उसमा भी जाती है गरम किया दाता है तो यह है थेरिक ऑक्साइड और सल्फर डाई ऑक्साइड में अबगड़ित हो जाता है यह भी ठोस है यह गैस है यह गैस है इसलिए इनकी बहुत है इनकी इनकी इसे पॉस्टर में दर्शार री गई है यह है फेरस सल्फेड यह है फेरे ओक्साइड यह है यह है सल्फर डाई ओक्साइड यह है सल्फर ट्राई ओक्साइड यहां एक एक लगी कारव जो है वो गर्म होकर की उस्मा की कारण उस्मा को हम ऐसे चिंद से भी दर्शा सकते हैं डेल्टा से भी दर्शार सकते हैं फेरस ओक्साइड है फेरस अक्साइड है फेरे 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 तेन उत्पाद के अंदर ये विवक्त हो गया इसी प्रिकार इसका दूसरा उलाने भी है कैल्सियम कारगोने को जब हम उस्मा देते हैं गार्म करते हैं तो यह है कैल्सियम ओक्साइड और सियो टू गैस नब वक्त हो जाता है तो यहां यह भी उस्मीय अभगटन है इस प्रकार से आज आपने पहीं बढ़ेंगे धन्यवाद इसमें आपको दो क्यूस्यन करने हैं चुछा पर्धान अभी किसे करते हैं दूसरा किसान उसमी अब गटन अभी किसे कहते हैं एक प्रियोग द्वारा समझाइए धन्यवाद को